Khuli Behas में आपका स्वागत है। आज हम खड़े हैं शिमला कॉन्स्टिट्यूंसी के सोलन जिले में। सबसे पहले बात करें सोलन जिले की तो शूलिनी माता का मंदिर यहाँ काफ़ी प्रसिद्ध है। अगर हम बात करें राजनीति की, कांग्रेस और बीजेपी दोनों पार्टियों के यहाँ पर आपस में काफ़ी रोमांचक टक्कर है। सब अगर बात करें 2009 से तो यहाँ पे वीरेंद्र कश्यप जो बीजेपी के लीडर हैं उनकी यहाँ पे कमान है, एमपी है वो यहाँ से। तो विकास के कार्यों की बात करें तो हमारे साथ रितु सेठी जो है बीजेपी लीडर हैं, उनसे बात करते हैं कि 2009 से अभी तक हम बात करें तो कितना विकास कार्य जो है यहाँ पे हुआ है सोलन जिले में।
विकास की तो मैं अगर बात करूँ तो कोई मायने नहीं रखता, झड़ी लगी हुई थी। 2009 से लेकर चाहे प्रदेश में हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही, हमारे सांसद भी रहे ये, तो जो विकास शुरू किया था, अब जब से ये कांग्रेस की सरकार आई है विकास में ढील पड़ गई है। विकास तो है ही नहीं है। विकास का सड़कों का काम शुरू किया था, बुजुर्गों का के लिए था, किसी भी वर्ग को प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल ने किसी भी वर्ग का कार्य नहीं रोका था। विकास की तो झड़ी थी, अब झड़ी जो है वो बंद है।
जी बिल्कुल, अगर बात करें कांग्रेस की तो कांग्रेस की तरफ से राहुल जी हमारे साथ हैं। जिस तरह से इनका आरोप है कि कांग्रेस के राज में जो है काम रुक सा गया है, विकास रुक सा गया है, कहाँ तक सहमत हैं आप?
नहीं, बिल्कुल मैं इससे असहमत हैं। पूरे एक साल के ज़्यादा हमारा वक्त सरकार में हो गया है और इस जो पीरियड में जितना अभूतपूर्व विकास हिमाचल में हुआ आज तक कभी पहले नहीं हुआ। हाँ, जो ये कह रहे हैं अभूतपूर्व विकास इनके टाइम में हुआ, वो किस किस रूप में हुआ कि लोगों को गुमराह करके आधी अधूरी इन्होंने योजनाएं शुरू जो करी उससे वो विकास हुआ। आधे अधूरे इन्होंने जिसमें बजट का प्रोविज़न नहीं किया था, ऐसी इन्होंने स्कीमों का शिलान्यास शिलान्यास किया, वो विकास है। अगर ये विकास है तो हमें हिमाचल की जनता को और ख़ासकर सोलन की जनता को ऐसा विकास नहीं चाहिए।
भाजपा की पूर्व सरकार के अंदर पानी की समस्या, गिरिपार योजना कौन लेकर के आया? डॉक्टर राजीव बिंदल।
तो वो तो वैसे की वैसे ही है अभी तक।
बिल्कुल नहीं है। समस्या जो है आज की डेट में, उस टाइम जब सरकार हमारी थी पानी की सप्लाई पूरी थी। अभी कुछ ही समय पहले युवा मोर्चा ने यहाँ नेतृत्व किया था, सप्लाई पानी अभी की प्रॉब्लम जो है, अभी की जो सरकार है वो उसने इस जिम्मेवारी को पल्ला झाड़ लिया।
तो यानी अब नहीं है, अब नहीं है यहाँ की, अब प्रॉब्लम है। तो एमपी तो आपका है ना, आप वीरेंद्र कश्यप जो है आपकी पार्टी के हैं, एमपी है वो, यहाँ पे सांसद फंड जो है उनको मिलते हैं, क्या किया उन्होंने?
फंड्स काफ़ी यूटिलाइज किए गए।
अच्छा,
आप अगर इसका ब्यौरा चाहते हैं तो हम मीडिया को इसका ब्यौरा दे सकते हैं।
जिस तरह से बात करें, इनका कहना है कि यहाँ पे विकास हुआ है लेकिन कांग्रेस की वजह से जो है वो विकास रुक गया है।
सानी जी ने पहले पानी की बात की कि हम यहाँ पानी की योजना लाए। इन्होंने सोलन की जनता को गुमराह किया और यहाँ तक कि कि इन्होंने अपने पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल जी को भी गुमराह किया। योजना गौड़ा में थी और उद्घाटन चिल्ड्रन पार्क में हो रहा था। आज भी अगर आप वहाँ जाके देखें तो वहाँ जो एक नल लगा हुआ है जिसका उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री जी ने किया था, पूर्व मुख्यमंत्री जी ने, उसमें आज भी पानी नहीं आ रहा है। और वहाँ पर जो सब स्टेशन लगना था वो सब स्टेशन अब
हाँ जी, जिस तरह से बात इनका इनका कहना है, क्या कहेंगे आप?
ये बिल्कुल सरासर गलत आरोप है। पानी की अगर समस्या दूर की है, जब भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रदेश में आई है तो हमेशा उन्होंने पानी की समस्या को अहम माना है। जब से कांग्रेस की सरकार सत्ता में आई है, एक साल चार महीने हो गए हैं, उससे पहले ये पानी की समस्या न, नगर पालिका का वो, वो है इनको देखने के लिए। नगर पालिका के अध्यक्ष भी कांग्रेस के हैं, इनके मंत्री भी यहाँ पर अध्यक्ष।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बताइए।
जहाँ तक पानी की योजना का सवाल है, यहाँ के जो पूर्व मंत्री थे श्री राजीव बिंदल जी और बीजेपी के लोगों ने धूमल जी को मिसगाइड किया कि स्कीम पूरी हो गई है। इस स्कीम का जो
यानी आप मानते हैं कि धूमल जी ने काम करवाए थे, उनको मिसगाइड किया है?
नहीं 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 धूमल जी ने काम नहीं करवाए थे। ये इस स्कीम की शुरू गिरी गिरी पेयजल योजना की शुरुआत भी कांग्रेस पार्टी ने वीरभद्र सिंह जी ने और ठाकुर कौल सिंह जी ने कराई थी। इन्होंने
उनका आरोप है कि एक साल चार महीने हो गए जब से कांग्रेस सरकार आई है, बिल्कुल विकास काम।
नहीं, जहां तक आप गिरी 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 पेयजल योजना की बात है, मैं आपको चिट्ठी दिखा सकता हूं। काइंडली काइंडली आप आप देखिए, जब यहाँ पर गिरी पेयजल योजना की बात जहां तक है, उस मामले में एक जो उसका मेजर कंपोनेंट था चौदह करोड़ रुपए का सबस्टेशन, वो इन्होंने बनवाना भी शुरू नहीं किया।
बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए।
जब मैं आया तो मैंने आकर धूमल जी को एक पत्र लिखा कि आपको इन्होंने मिसगाइड किया और आपसे स्कीम की ओपनिंग करा दी। मेरे पास पत्र की प्रति मंजूर है। उन्होंने मुझे लिखा कि मुझे मालूम नहीं था, और अगर ये मुझे मालूम होता, और उसी दिन उन्होंने आईपीएच वालों को ऑर्डर दिया कि जल्दी से इसको शुरू करो, तब शुरू नहीं हुआ।
हाँ जी, बताइए, बताइए बीजेपी जिस तरह से इनकी
अब सब
मैं आपको बताता हूँ, जिस तरह से बड़े भाई जगमोहन जी कह रहे हैं, जिस तरह से हमारे अध्यक्ष जी जो कमेटी के हैं, आप यहाँ पर जाइए, गौड़ा के सबस्टेशन की तो बात ये कर नहीं रहे, एक नल की बात करते हैं।
बात।
गौड़ा के अंदर जो बड़ी बड़ी पाइपें लगी हैं, जो स्कीमें वहाँ लगी हैं, जो वहाँ पर मोटरें लगी हैं, किसने लगवाई, कौन लेकर के आया? सब झूठ प्रचार। साठ साल इनको यहाँ, पच्चीस साल, पच्चीस साल इन्हें यहाँ राज करते हुए हो गए। अब एक सरकार और चल रही है, डेढ़ साल की हो गई, एक हॉस्पिटल बना पड़ा था, हमारे बीजेपी के लोगों ने धरना दिया, तब मुख्यमंत्री जी को जाग आई कि मैं इसका उद्घाटन करूं।
इस स्टेडियम के पीछे एक पत्थर लगा है शांता कुमार जी के नाम से नीड़ बनाने के लिए, जो 1977 में लगा था।
आज तक वो लगा का लगा रहा। इनकी सरकार दो बार बनी मगर उस पत्थर में एक इंच भी नहीं लगा। दूसरा यहाँ पे स्टेडियम जो ये बात कर रहे हैं,
यानी कि यानी कि कहने का मतलब यह है कि कहीं ना कहीं यहाँ पे विकास के कामों में राजनीति आड़े आई है, क्या कहेंगे?
राजनीति तो आई है, इन्होंने रणनीति अपनी बहुत अच्छी बनाई है। और ये जो मेरे भाई लोग जो बड़ा अपना कांग्रेस का झंडा लेके चले हुए हैं और बहुत कह रहे हैं कि वीरभद्र ने विकास किया, ये किया, या शांता कुमार जी के ऊपर क्वेश्चन मार्क कर रहे हैं, मैं पूछना चाहती थी, चाहती हूँ इनसे, ये 1980 से लेकर इनका एक नारा, गरीबी हटाओ महंगाई हम दूर करेंगे, 100 दिन में, पिछले घोषणा चुनाव पत्र में भी इन्होंने जब Lok Sabha के चुनाव थे तब इन्होंने कहा हम 100 दिन में महंगाई दूर करेंगे। मुझे ये जवाब दें कि वो महंगाई इन्होंने कम करी कि नहीं करी। अटल जी का शासन ले लें 5 साल का, महंगाई पहले।
अगर बात करें महंगाई की, महंगाई, बेरोजगारी या जिस तरह से यहाँ पे इस टाइम सिचुएशन चल रही है, क्या कहेंगे? अगर बात करें सोलन जिले की, एम्प्लॉयमेंट को लेकर या एकेडमिक क्वालिफिकेशन को लेकर कितना उभरा है सोलन?
मैं एक बात कहना चाहता हूँ, भाजपा के शासन में प्रदेश, पूरे प्रदेश में 16 लाख बेरोजगार थे। उसको मद्देनज़र रखते हुए जब हमारी सरकार बनी, माननीय वीरभद्र सिंह जी ने स्किल डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट जो है सोलन ज़िले में खोला, ताकि जो लोग हमारे बेरोजगार भाई हैं वो स्किल सीख कर वो अपना रोजगार प्राप्त कर सकें।
सबसे पहले तो ये जो बताया, अभी जो दो रिसेंटली कॉलेज खोले हैं श्री वीरभद्र जी ने सोलन जिले में, चालीस से ज़्यादा स्कूलों को अपग्रेड किया है। इनकी ये देखते हैं एक आंख से, इन्होंने विकास नहीं देखा है। और जो विकास की बात करते हैं, मैं इनको बताऊं कि इनको ये पूछिए, झूठ की राजनीति मत करें। दूसरा एक छोटा सा सवाल है, कल परसों श्री मोदी जी ने इतना कहा हमारे नेशनल लीडर के लिए कि जो भी अपने हमारे राहुल गांधी जी हैं वो अपना अमेठी का संसदीय कार्य नहीं संभाल सकते तो देश क्या संभालेंगे। मेरी तो एक ही प्रार्थना है, हम हम सब भाई जितने बैठे हैं कि जो अपना घर, जो अपनी वाइफ उनको नहीं संभाल सका वो देश को क्या संभालेगा।
हाँ जी, जिस तरह से जिस तरह से बात की जाए मोदी की, तो मोदी की लहर की काफ़ी बातें चल रही है कि मोदी की लहर है पूरे देश में, क्या कहेंगे इस पे?
मैं इनसे ये पूछना चाहती हूँ कि इन्होंने मोदी जी के ऊपर प्रश्न उठा दिया और अपने राहुल का गुणगान किया। जो राहुल गांधी की सोच की गरीबी एक मानसिकता की सोच है, एक मानसिक सोच है और ये कांग्रेस की सोच है और कांग्रेस की इस सोच को हमने बदलना है। जो राहुल गांधी खुद कह रहे हैं कि हमने कांग्रेस मुक्त भारत बनाना है, तो ये क्या जवाब मेरे सामने भाई दे रहे हैं। और रहा इनका मोदी जी के ऊपर वो प्रश्न उठाने का कि वो अपनी प-, पत्नी का इन्होंने जो नाम लिया, मैं कहती हूँ कि जब उनकी पत्नी को कोई वो ऐतराज नहीं है, वो तो अब पद यात्रा करके तीर्थ स्थान पर गई हैं और, और प्रार्थना कर रही हैं, प्रण ले रही हैं कि वो प्रधानमंत्री बने।
मोदी की लहर है,
मोदी की लहर है,
मैं बताता हूँ,
मोदी की लहर है हिमाचल में।
मोदी जी की पूरी लहर है।
बोलिए, आप बोलिए, बोलते रहिए आप।
सुनिए मेरी बात, इन्होंने अपने हाथ में मैनिफेस्टो पकड़े हैं। अभी डेढ़ साल पहले इन्होंने मैनिफेस्टो दिए थे, उसमें से वो युवा, युवाओं के साथ, युवाओं के साथ धोखा किया। ये इस तत्कालीन मुख्यमंत्री जी ने धोखा किया है, इस कांग्रेस सरकार ने धोखा किया है, जो इन्होंने युवाओं को भत्ता देने की बात की थी।
मैनिफेस्टो की बात की जाए तो मैनिफेस्टो में, मैनिफेस्टो की,
ऐसी बात होती तो जो विधानसभा के चुनाव में हिमाचल की जनता ने वीरभद्र सिंह जी में विश्वास दिखाया है और पूर्ण बहुमत से Himachal Pardesh में सरकार बनी है, वो रूप से दिखाता है कि जो इनका पाँच साल का कार्यकाल रहा, ये लोग सिर्फ अपने विकास को करते रहे, सिर्फ क्या नाम यहाँ पर लैंड माफिया, क्या नाम सक्रिय
लैंड माफिया।
मोदी जी के 10 साल के शासन में गुजरात में 7000 किसानों ने आत्महत्या की है। क्या उनको इस करके, क्या इस करके उनको प्रधानमंत्री बना दिया जाए?
हाँ जी बात करिए।
झूठ, सबूत लेकर आए, सबूत लेकर आए, सबूत लेकर आओ, गलत है बिल्कुल।
लेकर के आए।
अगर बिल्कुल, अगर भाजपा बोल, अगर भाजपा बोलती है कि हमने विकास किया, अगर इन्होंने विकास किया होता तो इस समय विपक्ष में ना बैठे होते। कांग्रेस विकास बोलती नहीं है, करके दिखाती है। ये सिर्फ विकास करते हैं किसका? अपना, अपने परिवार का। बाकी
डेढ़ साल, डेढ़ साल में कांग्रेस का यहाँ पे राज रहा है, क्या किया कांग्रेस ने?
कांग्रेस ने बहुत कुछ किया। मिनी सेक्रेटरीट हमने यहाँ पे जो है कांग्रेस सरकार ने दिया। आने के लिए अगर आज की डेट में जिन लोगों को ये गुमराह करते रहे पानी की स्कीम की, उस
पानी स्कीम तो अभी भी है, आपकी सरकार ने क्या किया अभी तक?
उसको जो अब 25 करोड़ रुपए की लागत से सब स्टेशन बनना था, उसको अगर आप समझते हैं 25 करोड़ एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है, उसके लिए कम से कम 2 साल का समय लगता है। गिन के आप 3 महीने दीजिए, 3 महीने बाद आपको वो सब स्टेशन भी यहाँ पे मिलेगा इनकी तरह।
पत्थरों में विकास नहीं किया जा सकते, पत्थरों पे विकास तो 20-25 साल से करती आ रही है कांग्रेस। पत्थरों पे विकास तो 20-25, बोलने दीजिए भैया, बोलने दीजिए प्लीज। पत्थरों पे विकास तो रिकॉर्ड रहा है कांग्रेस का Himachal Pardesh के अंदर, बिल्कुल पत्थरों पे विकास, उसके ऊपर एक ईंट नहीं लगती। झूठ, झूठ की राजनीति 25 साल से कांग्रेस
जिस तरह से बात करें, जिस तरह से बात,
जहां तक बात ये पत्थरों की बात कर रहे हैं, जहां तक ये पत्थरों, पत्थरों की बात कर रहे हैं और उसकी बात कर रहे हैं, सोलन हॉस्पिटल के अंदर को एक भी ईंट एक्स्ट्रा नहीं लगी और एक ही कमरे को इधर से उधर और उधर से इधर करके नए नए पट्टे लगाए गए वीरभद्र जी ने।
लोगों, लोगों को काफ़ी दिक्कतें हैं यहाँ पे, राजनीति जो है वो काफ़ी सर चढ़ी हुई है। अब हम बात करते हैं युवा क्षेत्र की। अगर बात करें युवा क्षेत्र की तो सोलन जिले को क्या मिला है? सबसे पहले अगर हम बात करें युवा क्षेत्र की तो क्या क्वालिफिकेशन के नाम पर या स्पोर्ट्स के नाम पर क्या दिया गया है यहाँ पे?
मैं सोलन से हूँ। जैसे कि बीजेपी की सरकार में कई प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ खोली गई थी ओचघाट कुमारटी रोड पे, लेकिन उन्होंने सड़क को पक्का नहीं करा सके उस टाइम, पक्की सड़क नहीं दी। जब राजा वीरभद्र सिंह उस रोड पे आए तो उन्होंने पक्का काम करना शुरू करा।
डिग्री कॉलेज जाते हुए भी यहाँ पे सड़कों को पत्थरों से भरा जाता है और धूल से सुबह सुबह कम से कम उसमें दस हज़ार बच्चे जाते हैं तो धूल से बुरा हाल हो जाता है सुबह सुबह ही। वहाँ उसकी पैचिंग कर दी जाती है, पत्थरों से मिट्टी बिछा दी जाती है, जिससे स्कूल कॉलेज जाने के बच्चे सुबह सुबह ही धूल खा
बस इस सर डेढ़ साल के अंदर जो सर कुमारहट्टी से ओचघाट तक सड़क जाती है वो पक्की हुई है। थोड़ा सा काम बा, बाकी है, बाकी ठंड की वजह से काम रुका था, अभी दोबारा शुरू होगा।
अगर अब बात करते हैं बीजेपी पार्टी का, तो आम जनता आपको क्यों चुने, क्यों वोट दे, क्या मुद्दे रहेंगे आपके?
हमारा तो एक मुद्दा रहेगा महंगाई से मुक्त भारत करवाना, भ्रष्टाचार से मुक्त भारत करवाना और बे युवाओं को रोजगार देना, बेरोजगारी से मुक्त करवाना। मेरा इनसे एक प्रश्न मैं पूछना चाहती हूँ वीरभद्र जी से कि वक्का मुल्ला से जो पैसा लिया और जो वो भ्रष्ट है सिर से लेकर पांव तक, पहले तो उनके पास कुछ नहीं था, सेब उनके जो बगीचे में लगे थे जो स्कूटरों पे लादे गए, मेरे को इस बात का जवाब
बताइए जी, बताइए जी।
मैं बताता हूँ, जो ये क्या नाम निराधार आरोप लगा रहे हैं, किसी से लोन लेना कोई आपराधिक श्रेणी में नहीं आता, परंतु मैं यहाँ के जो वर्तमान में सांसद हैं उन्होंने जो सरेआम सीडी में नोट लेते हुए जो दिख रहे हैं, हैं और पच्चीस हजार।
बताइए, बताइए।
गलत। मैं एक मिनट,
आरोप लगा है आपके सांसद
लगा है, ये पूरी जनता जानती है। जब वो नोट पकड़ाने की बात की जा रही थी सीडी, उसी टाइम हमारे माननीय एमपी साहब उस टाइम एमपी नहीं थे, उसी टाइम उन्होंने अपना एक जेस्चर दिखाया, उसी टाइम पुलिस स्टेशन में गए, उसी टाइम की मेरे हाथ में मेरे हाथ में कोई कुछ लोग पैकेट पकड़ा के जा रहे हैं, यह गलत है, झूठ बोलते हैं। इसकी इसकी जांच हो चुकी है।
ये कांग्रेस के लोग निराधार आरोप लगा रहे हैं। आज तक आज तक पिछले छः बारी कांग्रेस का पिछली छः बारी कांग्रेस का यहाँ पर एमपी रहा है कृष्ण दत्त सुल्तानपुरी। वो संसद में हमेशा सोया रहता था। जब से वीरेंद्र कश्यप भारतीय जनता पार्टी के एमपी बने, उन्होंने सारी ऐसी कोई स्कीम नहीं है पूरे अपने निर्वाचन क्षेत्र में जहां उन्होंने काम नहीं किया है, और उसी काम के आधार पर हम पुनः।
हाँ जी, क्या कहेंगे?
ये जो कह रहे हैं कि कोई ऐसा मंदिर में चढ़ावा चढ़ाने तो कोई भी नहीं आता कि भाई एक एमपी है या कैंडिडेट है उसको हम चढ़ावा चढ़ाएं और हाथ, ये जो कह रहे हैं हाथ हाथ पकड़ लिया, मगर कोई भारतीय जनता पार्टी के एक ही व्यक्ति वो पैसे पुलिस स्टेशन लेके गए। उन्होंने कहा कि ये पैसे ये पैसे मेरे हैं और वो जाके लिए। अगर वो ये कह रहे कि दूसरा,
मैं तो एक बात कहना चाहता हूँ, अगर वो पैसे नहीं ले रहे थे तो आज तक वो पैसे अभी तक उन्होंने क्यों पड़े हैं वहाँ पुलिस स्टेशन में? आज तक आज तक वो ली क्यों नहीं है? नहीं, जांच अगर आप कह रहे हैं, अगर अगर ये नहीं, अगर ये कह रहे हैं कि वो निर्दोष हैं, अगर वो ये कह रहे हैं कि वो निर्दोष हैं तो आज तक पैसा वहाँ से क्यों नहीं लिया गया?
बिल्कुल, जिस तरह से बात करें, जिस तरह से बात करें यहाँ पे, क्या कहेंगे आप?
सर जो देखा हमने कि सुरेश चंदेल हमने दुर्योधन में फंसे, उसके बाद भी उन्हें टिकट मिला यहाँ आके, और उसके बाद बात आ गई अनुराग की, दो बार एमपी रहे वो, पर दो दो बार एमपी रहने के बावजूद उनका जो परिचय है वो गांव में नहीं है, नहीं गए। और बात रही सर युवा युवा साइड से, तो सर तीन पिछले तीन साल से हमारे जो
अब युवा क्षेत्र की बात करें, विक्रमादित्य और अनुराग ठाकुर के बीच में भी है काफ़ी टक्कर जो है मानी जा रही है।
हाँ सर, वो वो तो सर बिल्कुल है, बट सर जो फीस वृद्धि की बात है वो सर देखने में आई लास्ट तीन सालों में जितनी इंक्रीज इंक्रीमेंट लगा है सर, जो फीस वसूल रहे हैं हमसे वो सर बहुत ज़्यादा है। इसके ऊपर भी हमारे नेता को ध्यान देने की ज़रूरत है।
सर बीजेपी की सरकार होते हुए हमीरपुर में सड़कें इतनी अच्छी बनाई गई हैं जिन जो वो सारी जगह बखान करते हैं, तो वो सोलन में क्यों नहीं किया गया उस टाइम?
हाँ जी, बीजेपी जिस तरह से इनका कहना है फीस में वृद्धि काफ़ी की गई है, सोलन में सड़कें जो है वो काफ़ी
पहले मित्र की बात का जवाब देना चाहूँगा। इन्होंने कहा कि अनुराग ठाकुर जी, कांग्रेस कहती है कि भू माफिया, अगर बाबा रामदेव जी को ज़मीन दी जाती है वो अपने विकास के लिए नहीं की जाती, जनता के विकास के लिए की जाती है। अगर अगर अनुराग ठाकुर जी, अगर अनुराग ठाकुर जी, वक्कामूला क्या था फिर? वक्कामूला को क्यों एक्सटेंशन दी गई पैसे लेके? वक्कामूला क्या था? वक्कामूला क्या था? वक्कामूला को एक्सटेंशन दी गई। अगर किसी किसान की योजना, किसी की सहायता करना पाप है, सुनने दीजिए विशाल जी, बात करने दीजिए। अगर भाजपा ने विकास किया है तो इन्हें उस पर दिक्कत है। अनुराग
हाँ जी, बताइए बताइए बताइए।
जैसे अभी हम अब आप चुप हो जाओ,
बोलिए आप, बोलिए आप, बोलते रहिए, बोलिए।
अब जैसे इन्होंने कहा कि रामदेव जी को ज़मीन दी गई, जो ज़मीन रामदेव जी को दी गई वो हिमाचल गवर्नमेंट को महाराजा पटियाला ने गिफ्ट दी थी। पहली बात तो गिफ्ट बेचा क्यों गया? सेकंड, ये कहते हैं भूमाफिया नहीं है, उसके बाद जो है भूमाफिया क्यों नहीं है? उस ज़मीन के साथ लगती 100 कुछ बीघा ज़मीन डॉक्टर बिंदल ने कौड़ियों के भाव गरीबों से खरीदी और उनके गले पे अंगूठा देके खरीदी, जो कि आज भी उसकी रजिस्ट्री उनके नाम है।
ये बात जो सेठी साहब कह रहे हैं, ये ये बाकायदा रेवेन्यू रिकॉर्ड में दर्ज है।
हाँ जी, बताइए आप क्या कहेंगे?
केस बनाना, झूठे आरोप
कांग्रेस का काम हमेशा झूठे केस बनाना, झूठे आरोप लगाना। मैं ये कहती हूँ कि इन्होंने रणनीति बहुत अच्छी, इन्होंने रणनीति अपनी बहुत अच्छी बनाई है कार्य की। एक साल चार महीने इनको सत्ता में हो गए हैं, इन्होंने जो रणनीति बनाई है, महंगाई को दूर नहीं किया, भ्रष्टाचार को दूर नहीं किया, युवाओं को रोजगार नहीं दिया, और इन्होंने क्या किया?
आपकी सरकार ने दिया सब कुछ,
सब कुछ, सब कुछ बिल्कुल दिया। मैं एक मैं, मैं एक महिला होने के नाते मैं महिला मोर्चा की अध्यक्षा हूँ, उस नाते मैं महिलाओं के विषय में
अगर बात करें महिला सुरक्षा की, जिस तरह से आपने बात की, महिला सुरक्षा और लॉ एंड ऑर्डर की बात करें तो कितना आप सहमत हैं यहाँ से?
मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। जब से ये प्रदेश में कांग्रेस की सरकार आई है, जिसको हम अपना हिमाचल को देवभूमि हिमाचल मानते थे, आज ये देवभूमि देवभूमि हिमाचल नहीं रहा है। यहाँ पर ये दिल्ली और मुंबई जैसा हाल हो गया है। बस सरेआम
महिला सुरक्षा नहीं है जी कांग्रेस की सरकार में, इनका कहना है।
बोल रही है ये मेरी बहन बिल्कुल झूठ बोल रही है। सबसे पहले तो दो बिल्कुल सही है।
महिला सुरक्षा और लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल ठीक है,
आज तक हिमाचल में इनके जो लोग, जो भाजपा के लोग हैं, ये बाहर से आके इनके जो वर्कर हैं, आज जो ये बात
मामले तो सामने आए हैं हिमाचल में, मामले सामने आए हैं रेप के, बलात्कार के मामले।
ये इनके राज में आए हैं, रेप के इनके इनके टाइम में आए हैं। और आज तक हिमाचल का कोई भी कांग्रेस का एमपी इस काम में कभी भी इन्वॉल्व नहीं हुआ। पहले सुरेश चंदेल जी ने पैसे खाए, सबको मालूम है। और अब ये दूसरा ये कश्यप जी का मामला आया है, अपनी बातें जुटाने के लिए, अपनी बातें छुपाने के लिए ये झूठ बोल रहे हैं।
हाँ जी, बात
करते हैं।
मैं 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 महिला सुरक्षा की बात कर रही थी, मैं महिला सुरक्षा की बात कर रही थी। पिछले डेढ़ साल में इस Himachal Pardesh में, हाँ, ये सोलन में, सोलन में, सोलन में दो नाबालिग लड़कियों के साथ जो बलात्कार हुए, जो केस दर्ज हुए, वो इन्होंने कांग्रेस की सरकार ने कहाँ रफा दफा किए।
संक्षेप में, संक्षेप में बताइए।
एसपी खुद जो रक्षक यहाँ पर है वही भक्षक बन के बैठे।
हाँ जी, जवाब दीजिए, कहाँ हुए रेप?
सोलन के अंदर अगर कोई भी यहाँ पर मामला आया तो तीन दिन के अंदर जो है जितने भी मुजरिम पकड़े गए और उसी के तहत इनके जो अपने विधायक है, पूर्व विधायक, महिला के साथ दुर्व्यवहार करते हुए पकड़े गए और जो उनके ऊपर अभी केस दर्ज किया गया है।
अगर बा, अगर बात करें कांग्रेस की तो आपको आम जनता क्यों चुने, क्यों वोट दे, क्या मुद्दे हैं आपके?
मुद्दा एक ही है, विकास। कांग्रेस जब भी आई है विकास की रफ्तार में तेजी आई है, ठीक है। अगर इनको इन इनको या तो अपने चश्मे बदलने चाहिए जो इनको विकास नजर नहीं आ रहा है। सिर्फ सोलन में ही नहीं, पूरे हिमाचल में पूरे विकास हुआ है और विकास के नाम पर हिमाचल की जनता हमें चुनेगी और वही हमारा मेन मुद्दा है।
अब अब बात करें, हमारे साथ आम आदमी पार्टी भी जुड़ चुकी है। अगर बात करें आम आदमी पार्टी की तो आप यहाँ पे विकास की बात कर रहे हैं कि मूलभूत सुविधाओं का कितना अभाव है। दोनों पार्टियां यहाँ पे है, कांग्रेस और बीजेपी। आम आदमी पार्टी जो है अब यहाँ पर उभरी है, तो आपको क्या लगता है कितनी सुविधाएं यहाँ पे मूलभूत सुविधाएं लोगों को मिली हैं या नहीं?
यहाँ कोई भी सुविधाएं नहीं है जी मूलभूत तो।
किस तरह की दिक्कतें हैं?
जैसे जैसे लोगों को रोटी कपड़ा और मकान चाहिए, उसमें तो कोई बात ही नहीं आती है, क्योंकि जब हम खुद जाते कहीं भी, कहीं भी हम खुद जाते तो हमारी व्यवस्था इतनी चरमरा गई हुई है कि हमें कोई मतलब ये नहीं लगता है।
जी जी, आप क्या कहेंगे इसमें?
ये देखिए, एमपी का इलेक्शन है, लोकल प्रॉब्लम तो जो जिसका सोचेंगे विधानसभा के ज़रिए में आती है, लेकिन हमारा जो मोटिव है, जो मिशन हमारी है, वो ये है कि हम जो व्यवस्था को हम बदलें जिससे लोगों को जो तकलीफ सह रहे हैं उनको आराम मिले।
जी जी। तो अब आपके क्या मुद्दे रहेंगे यहाँ पे, अगर आम जनता आपको क्यों चुने?
वो इसलिए चुने कि हम देखेंगे कि यहाँ पर जो लोकल प्रॉब्लम है, मेरे हिसाब से जो लोकल प्रॉब्लम है वो ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक की है। यहाँ इतना ट्रैफिक है कि जो मतलब जो सीनियर सिटीज़न वगैरह हैं उनका तो यहाँ चलना ही सड़कों के ऊपर माहौल हुआ हुआ है, कोई डिसिप्लिन नहीं है।
जी। जी। लेकिन बीजेपी तो कह रही हमने करवाया, कांग्रेस कह रही हमने करवाया।
आप देख सकते हैं,
जी
आप सड़कों में घूमिए,
आप सड़कों पर घूमिए,
वो
सड़कों में घूमिए आप।
आप तो आप तो, वो तो आप।
तो पब्लिक भी देख रही है कि किसने क्या कराया क्या नहीं कराया, इसलिए पब्लिक जो बोलेगी हमारे को फैसला मंजूर है। लेकिन पब्लिक को पता है, पब्लिक को
हाँ जी। जी जी।
हाँ जी,
पैंतालीस दिन के अंदर जो लोग दिल्ली से भाग गए हों, ठीक है जी, जिनका सोच ही नहीं है, जिनको पता ही नहीं है कि सरकार चलानी कैसे है, वो लोग अगर ये बात करेंगे हम सड़क बना देंगे, या ये उनचास दिन पचास दिन जो भी है, भैया आपने दिल्ली की गवर्नमेंट के साथ धोखा किया है।
हाँ जी, हाँ जी, जिस तरह से आम आदमी पार्टी की बात की जा रही है,
पैंतालीस दिन की सरकार ये कह रहे हैं, उनचास कह रहे हैं, जो भी कह रहे हैं, ठीक है, आपकी बात सर आंखों पे सर। गलती किससे नहीं होती? केजरीवाल जी से हुई क्या? नरेंद्र भाई, एक मिनट बात सुनिए, बोलने का मौका दीजिए, मौका दीजिए। नरेंद्र भाई से 2002 में गुजरात में गलती हुई, लोग मरे। कांग्रेस से उन्नीस सौ चौरासी में गलती हुई, लोग मरे। केजरीवाल ने कितने लोग मरवाए भाई साहब? हम मानते हैं गलती हुई है, पर क्या एक गलती इतनी बड़ी थी कि जिसकी सजा ये हमारे को ऐसे देंगे बोल के? ये गलत बात।
जिस तरह बिल्कुल बीजेपी की अगर बीजेपी से बात करें तो बीजेपी सिर्फ मोदी की सरकार, इसका मतलब भाजपा जो कमल का फूल भूल गए आप,
बीजेपी बीजेपी एक संगठन की पार्टी है, एक संगठन की पार्टी है।
इसका मतलब मोदी ही आपके पास है सिर्फ नेता और कोई नेता नहीं है।
हमारा लीडर वही होता है जिसको संगठन बनाता है, इनका लीडर वो होता है जिसमें इनके माँ और बेटा बनाते हैं।
जी बिल्कुल, हाँ जी बताइए।
इवन मुरली मनोहर जोशी ने ये कहा है।
अगर ये ये बात है तो धूमल जी इनके पास सबसे बड़ा उदाहरण है, वो भी है और उनके दो बेटे भी आ गए हैं।
दो बेटे भी आगे हैं और उनके सब
किस बात, किस मुंह से ये वंशवाद की बात करते हैं?
एक,
दो समधी भी हैं, दो बेटे भी हैं।
एक ये जो कह रहे हैं कि मोदी जी के अलावा कुछ नहीं है, अ- अडवाणी जी गायब, सुषमा स्वराज गायब, हाँ, जेटली गायब, जसवंत सिंह जी वनवास में चले गए हैं, मुरली मनोहर जोशी और उमा भारती जी ने यह कहा था कि ये विनाश के परिचायक हैं। ये उमा भारती जी का बयान है, मेरा भी नहीं है, जो इनकी नेता ये कह रही हैं। और उसके बाद ये कह रहे हैं कि मोदी जी की लहर है, उसका मैं जवाब दे रहा हूँ। कम से कम बीस हजार करोड़ रुपए का चुनाव प्रचार पे इनका खर्चा है, और हम तो चुनाव आयोग से मांग करते हैं कि इस चुनाव खर्चे की जांच होनी चाहिए।
हाँ जी बिल्कुल, जिस तरह से, जिस तरह से बात की जाए,
पहले कांग्रेस की होनी चाहिए घोटालों की।
ऐसा है जैस जो ये मेरे भाई लोग आरोप लगा रहे हैं मोदी जी की, अगर इन्होंने हर Channel पे Interview देखी हो तो उन्होंने कहा है कि पूरी कांग्रेस जिससे भी इन्होंने जांच करवानी है जांच करवा ली जाए कि ये पैसा कहाँ से है। हम।
जिस तरह से बात की जाए, यहाँ पे दोनों पार्टियां आपस में लड़ रही हैं। उनका कहना है कि हमने विकास कराया, इनका कहना है कि हमने विकास कराया, लेकिन विकास कहीं दिख नहीं रहा है। फिलहाल khuli behas में इतना ही। आप बने रहिए Day and Night News के साथ।
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।